नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल पांचाल और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल drrago study. Channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आपको मिलती रहें। हरियाणा सरकार का बड़ा फैसला कि आगे आने वाली सभी भर्तियों के लिए जो है आपको सिर्फ एक बार रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, यानी कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन, और उसके लिए CET जो आपका एग्ज़ाम है वो लिया जाएगा। तो उसके लिए जो लिंक है, जो पोर्टल है, वो जो है लॉन्च कर दिया गया है। कल से शुरू हो गए हैं उसके फार्म। किस तरह से आपने फार्म भरना है वो उसकी मैंने एक पूरी वीडियो बनाकर आपको दिखाया था, वो आप चैनल पर जाकर वीडियो देख सकते हैं। तो उसका लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी मैं आपको दे दूंगा और आपका स्क्रीन पे यहाँ पे जो है आपको आई बटन पे भी उसकी वीडियो का लिंक मैं आपको दे दूंगा। अब देखिए यहाँ पे जो है जो सोशो इकोनॉमिक क्राइटेरिया आपको मार्क्स मिलते थे, जो कि पाँच नंबर दस नंबर अगर आपके फादर नहीं हैं ये और वगैरह, इन चीज़ों में जो आपको नंबर मिलते थे अब उनमें भी चेंज कर दिया गया है। और जो इसके लिए क्या हरियाणा से बाहर के भी जो अभ्यर्थी हैं, जो छात्र हैं, वो अप्लाई कर सकते हैं, और क्या जो अभी दसवीं या फिर बारहवीं कर रहे हैं क्या वो अप्लाई कर सकते हैं। ये बहुत सारी बातें जो यहाँ पर चेंज कर दिए गए हैं। मैं आपको यहाँ पर पूरी खबर दिखाने वाला हूँ, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। देखिए हरियाणा में जो पाँच साल से जो निवासी है वो ही हरियाणा का निवासी माना जाएगा, यानी वो अप्लाई कर सकता है। लेकिन अगर कोई हरियाणा में जो है पाँच साल से कम साल उसको हुए हैं तो वो रह रहा है, तो क्या वो अप्लाई कर सकता है? हाँ, उसको प्रोविजनल सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा, तो उसको जो वो उसके बाद ही वन टाइम रजिस्ट्रेशन करवा सकता है हरियाणा में। अदर अगर कैंडिडेट हरियाणा से बाहर का है तो अप्लाई तो वो भी कर सकता है, लेकिन उसको जनरल कैटेगरी में ही काउंट किया जाएगा, उसको हरियाणा का रेजिडेंट के तौर पर वो अप्लाई नहीं कर सकता है। अब इसके बाद देखिए जो यहाँ पे बात थी कि सोशो इकोनॉमिक क्राइटेरिया की, तो पहले आपको पता है कि जो ग्रुप सी है, ग्रुप डी है, इन सभी की वैकेंसीज के लिए जो है आपको दस नंबर मैक्सिमम मिलते थे। टोटल जो है उसमें तीन से चार पॉइंट थे, जिसमें कि आपके बीस नंबर बनते थे। उनमें से अगर आप सभी चीज़ें आपकी यहाँ पर लागू होती हैं तो आपको फिर भी ज़्यादा से ज़्यादा दस नंबर ही मिल पाते थे। अब यहाँ पे एक रूल बना दिया गया है कि ग्रुप डी के लिए तो आप दस नंबर ले सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, यानी कि अगर आपके घर में नौकरी नहीं है उसके पाँच नंबर, अगर आप फादरलेस हैं, अगर आपके मान लीजिए कि पिताजी की डेथ हो गई है तो उसके पाँच नंबर, और इस तरह से जितने भी आपके पॉइंट बनते थे ज़्यादा से ज़्यादा अब आप दस नंबर जो है ग्रुप डी में तो ले सकते हैं, लेकिन ग्रुप सी की वैकेंसीज में आप सिर्फ पाँच नंबर ही ले पाएंगे, अगर आपकी चाहे कितनी भी यहाँ पर पॉइंट जो है आपके लागू होते हों। ठीक है, तो ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप सी की वैकेंसीज में पाँच नंबर ही मिल सकेंगे। अब इसमें जो तीसरा पॉइंट आता है कि अगर मान लीजिए जिनके ज़्यादा अंक आए हैं उनको नौकरी मिल भी गई है, तो क्या बार बार उनको ही नौकरी मिलती रहेगी, क्या उनको ही बार बार जो है अगली भर्तियों में बुलाया जाएगा? अब ऐसा नहीं होगा, इसका भी इंतजाम हरियाणा सरकार ने कर दिया है कि मान लीजिए कि किसी छात्र का अब यहाँ पे मान लीजिए किसी वैकेंसी में सिलेक्शन हो जाता है, ठीक है, तो उसके यहाँ पे क्या रूल बनाया गया है कि जो है उसका सिलेक्शन होते ही लिस्ट में नाम आ जाएगा, जैसे ही उसका, उसके बाद उसका पूरा डाटा जो है वो इस वन टाइम रजिस्ट्रेशन का वो साफ हो जाएगा, यानी क्लियर हो जाएगा, वो हट जाएगा, डिलीट हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद अगर वो चाहे दोबारा तो वो फिर से उसको जो है अप्लाई करना पड़ेगा, यानी कि उसके बाद जो है वो दोबारा एग्ज़ाम उसको भी देना पड़ेगा, वो नंबर उसके मान्य नहीं रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे उनको दोबारा मौका मिल जाएगा, यानी कि जिनका एक सिलेक्शन इसमें नहीं हुआ है, यानी कम मार्क्स उनके थे, तो उनके लिए फ़ायदा रहेगा, ठीक है। तो बार बार वो बीच में नहीं अड़ेंगे जिनके ज़्यादा मार्क्स थे। एक बार सिलेक्शन होने के बाद डाटा उनका डिलीट हो जाएगा, तो फिर से अप्लाई करेंगे वो, अगली बार फिर एग्ज़ाम उनको देना पड़ेगा। अब बात है कितने छात्रों को जो है यहाँ पे बुलाया जाया करेगा, यानी आपका एक बार एग्ज़ाम जो हो जाएगा उसमें से छात्रों को छाटेंगे और छाट कर उसमें से जो है कितनों को बुलाएंगे। तो अगर देखिए 30 से कम वैकेंसी अगर आती है किसी भर्ती में तो जो है 5 गुना कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा, यानी कि 150 बच्चों को जो है बुलाया जाएगा अगर 30 से कम वैकेंसी है। और फिर देखिए अगर 50 से ज़्यादा वैकेंसी आई है तो सिर्फ 3 गुना कैंडिडेट्स को ही बुलाया जाएगा, यानी कि मान लीजिए 50 ही वैकेंसी आई है तो उसके लिए भी 150 ही कैंडिडेट्स बुलाए जाएंगे। 60 वैकेंसी हैं तो उसके लिए जो है यहाँ पर 180 कैंडिडेट्स को जो है बुलाया जाएगा। और एग्ज़ाम की बात करें, एग्ज़ाम कब होगा, तो जून जुलाई तक हो सकता है आपका CET जो पहली बार आपका एग्ज़ाम ये होने वाला है। तो मार्च तक आपके रजिस्ट्रेशन करवाने का मौका आपके पास है, शुरू हो चुके हैं रजिस्ट्रेशन और 31 मार्च तक जो है रजिस्ट्रेशन होंगे। तो अपना जल्दी से अपना रजिस्ट्रेशन करवा लें और आपने परिवार पहचान पत्र नहीं बनवाया तो वो भी अपना अपडेट करवा लें, उसके बाद ही आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये पूरी अपडेट रही है। और इसके बाद हाँ, एक चीज़ मैं बतानी भूल गया हूँ इसमें कि अगर आप अभी 10वीं या फिर 12वीं की परीक्षा देंगे तो वो भी जो इसके लिए जो है टेम्परेरी यानी प्रोविजनल जो है वन टाइम रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, तो उनके लिए भी ये मौका है। तो ये है पूरी अपडेट इसमें जो आपके लिए आज आई है। अगर ये अपडेट आपको अच्छी लगी है तो जरूर वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आपको मिलती रहें।